हस पर्मेश्वर मुसा और हारून के हिरोन के पास इकोहे खाती भेजले की एस्राइली लोगन के जाये दूँ लोग उनके चेतावनी दिहले की यदि उ उ उ लोगन के ना जाये दूँ हा तौँ पर्मेश्वर मिस्र के लोगन के और ही जानवरन के सब पहिला उठा के मार दिहें फिरोन ये बात सुनके भी पर्मेश्वर पर विश्वास करे से और ही बात मनला से मना को दिहले पर्मेश्वर पर विश्वास करे वाला केहु के भी पहिला बेटा के बचावे खाती एगो उपाय का योजना बनाई ले हर परिवार के येगो निस्कलंक जानवर का बच्चा के लेके उकर बद करे के रहे पर्मेश्वर इस्राइली लोगन से वो भेड का बच्चा की खोन के लेके अपनी घर की दुवारी पर लगावे के कहले उँ लोगन के उकरे मास के भूजे के रहे और फिर उँ लोगन के अखमेरी रोटी के साथ उके जल्दिये से खाय के रहे उँ उँ लोगन के उँ भोजन के खायला के बाद उँ लोगन के तुरंत मिस्र के छोड के भी तयार होखे खातीर कहले जैसन करे खातिर परमेश्वर इस्रारी लोगन के आग्या दिहले रहले उँ लोग उकरी अनुसार सब कईले आधी रात में परमेश्वर हर एक पहिला बेटन के घात करत मिस्र की बीच में से होके गईले इस्रारी लोगन के हर एक घर की दुवारी पर खून लगल रहे यही से परमेश्वर उँ घर के छोड़ दिहले उकरी भीतर का सब लोग बचल रहे उँ लोग भेड का बच्चा की खून की वज़ा से बच गईले लेकिन मिस्री लोग परमेश्वर पर विश्वास ना कईले और उनकरी आग्या के भी ना मनले यही से परमेश्वर उँ लोगन के घर के ना छोड़ ले परमेश्वर मिस्री लोगन के हर एक पहिला बेटन के मार देहले जेल की कईदियन की पहिला से लेके फिरोन की पहिला तक हर एक पहिला नर मर गई ले अपन गहरी वेदन के कारण मिस्र के बहुत लोग रोवत रहले औरी सोक मनावत रहले ओही रात फिरोन मुसा औरी हारून के बुलावले औरी कहले की एसराली लोग के लेके तुरंत मिस्र से निकल जाजा मिस्र का लोग भी एसराली लोग के निकल जाए के खातिर बिंति कईले निर्गमन अध्याय एक ज्यारा का एक से बारा का बत्ति से एगो बाइबिल का हीशा